शहर में एक नीजी कंपनी के और से 50,000 रुपे के राशी लेकर लड़कियों को नोकरी देने तथा एक माहा बीच जाने के बाद भी उन्हें पगार नहीं देने का मामला सामने आया है कंपनी में काम करने वाली कुछ लड़कियों ने इस बाबत कंपनी के खिलाफ सांकेत नगर थाने में शिकायत दी है शिकायत के आधार पर सांकेत नगर थाना पुलिस ने मामला दर्च कर जाश शुरू कर दी है मंगलवार को सांकित नगर थाने में शिकायत लेकर पहुची पिडिताओं में से एक रिना जाट ने बताया कि ब्यावर शहर के टाटगर्ड वोर्ड इस्तेथ गूजर की थड़ी के पास AWPL कमपनी का ओफिस संचालित किया जा रहा है कमपनी में नौकरी देने के नाम पर 50,000 रुपे की राशी ली जाती है उसके बाद एक ID एक्टिवेट कर दी जाती है और एक किट देकर काम पर लगाया जाता है पिडिता ने बताया कि चैन मार्केटिंग सिस्टम से इसमें लोगों को जोडने का दबाव बनाया जाता है पिडिता इना जात ने बताया कि करीब एक महिना हो गया लेकिन पगार मांगने पर और सदस्यों को जोडने का दबाव बनाया जा रहा है पिडिता का आरोफ है कि चैन सिस्टम में और लोगों को नहीं जोडने पर उन्हें परतारित किया जा रहा है जानकारी मिली है कि ब्यावर में कंपनी में नौकरी करने वालों में बिलवाडा अजमे सहित अन्यप जीलों की लड़कियां शामिल है हाँ बताएं क्या मामला हुआ है आपके साथ किस तरीके से फॉर्ड हुआ है कौन सी कंपनी है ब्यावर में किसे के स्थित ही है गुजर की तड़ी के पास है कितने रुपे लिए आपको नौक ले देने के नाम पर पिचाल जार पे जमांगरों इसकी आईडी में लेगी आपको कोई नहीं निकाल सकता है आपने कितने लोगों ने उसको पैसे दिये हैं उसके बाद क्या किया उनों ने उसके बाद हमें कि हम ने जब से रिपट लिखे मिना फिर व गया तो पर फेसे दोना तो बोलते है कि तुम पास लच्गें को बलागे तब ही तब लखे पैसी हाई तो हम नहीं बलातेuju हैं कितने समय से रह़ על केंगे घ Style पलवाडा डिस्टिक्स का नाम का नाम सब्सक्राइब गर्वाजियरे काम करवाते हैं यह काम वहां पर कि यह वोलते हैं कि लड़कियों को मुलाओ तर्पी पैसा है करना नहीं हाई का हुमें रूम पे रखते हैं कि हमें वार भी नहीं देखते थे हुमारे साथ बहुत पुरा वर्दा बुक्ती जी दुबाब के आज़ते हैं